तो आज पाच्वे चरन का मतदान हो रहा है और पाच्वे चरन में कई ऐसे सीट है जिस पर सबकी निगाये ठीकी हैं जिनमें सबसे बड़ा सीट इस वक्त माना जा रहा है राय बरेली का यहां से राहूल गांधी चुनाव लड़ रहे हैं राहूल गांधी ने राय बरेली से इस बार नामंकन किया है और जम कर प्रचार प्रसार भी किया राय बरेली में सोनिया गांधी ने अपना सीट जब छोड़ा तो उन्होंने राहूल गांधी को सौपते हुए ये राय बरे प्रवाइब करने जा रहे हैं जिस इवियम पर लोग बटन दबाने जा रहे हैं वह राइव राइव रहेली के अंदर खराब होती हुए नजर आ रही है जिए आप 25 से जादा इवियम खराब होने की खबर राइबरेली से निकल कर सामने आई है अब आप सोचिए दोस्तों कि किस तरीके से चुनावायों की जो कामकाज है वो महान तरीके से की जा रही है इन सवालों का जवाब किसी के पास नहीं है फिलहाल तो लेकिन आपको जानकर बेहर धहरानी होगी कि राइबरेली में कै से एक बड़े तादाद में EVM खराब होने की खबर निकल कर सामने आई है इस वीडियो को कई यूजर्स के जरीए शेयर करते वे जानकारी साचा की जारी और कहा जा रहा है कि राइवरेली में सुबह 20 से जादा EVM जो है वो खराब निकल गया है इन्हें बदलवाया जा रहा ह अमेठी में भी कई जगा EVM खराब निकलने की सूचनाएं लगाता जो है वो सामने आ रही है अमेठी और राइवरेली सीट इन दोनों पर काचे की चक्कर वाली जो लड़ाई है वो देखने सुनने को मिल रही है सबसे पहले तो यही अंदाजा लगाया जा रहा था कि राह या तो वो कह रहे हैं जर कर भाग गए है और कॉंग्रेस के लोग कह रहे हैं कि हम जर कर नहीं भागे हैं जिस तरीके से खबरे बनाने की कोशिश की जा रही थी उन खबरों पर हमने पूर्ण विराम लगा दिया है तो यह सब कुछ चल ला है लेकिन यहाँ पर आज मतदान केंदर पर जा जा कर लौट जा रहे हैं क्योंकि इवियम खराब है और इवियम खराब में फिर तो मतदान हो नहीं सकता है और जब इवियम आएगा तो उसके बाद जनता आएगी या नहीं आएगी क्योंकि जनता आपना आप देखी रहें किसकदर गर्मी है और गर्मी में सबसे ज़्यादा जो है सुभा की टाइम पर ही बोट और शाम की टाइम पर पड़ता है। लेकिन सुभा के टाइम पर EVM खर्यादे तो फिर जनता का भी मन खट्टा हो जाता है दोस्तों याप सभी जानते हैं मतदाता हो कि मन की बात जो है वो ऐसे ही होती है वो यहीं चाहते हैं कि जल्दी जल्दी वोट डाल कर अपना काम खतम करें लेकिन जब EVM सही ना हो तो फिर क्या ही किया जा सकता है इस पूरे रेपोर्च को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या प्रतिकिरिया हैं में कॉमेंट करके जरूर बताइएगा साथ ही साथ चानल क को जादा से जादा लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले